Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ रहे हैं, जिसका ये फोर्थ पार्ट है। नाउन नंबर का हम पहला पार्ट पढ़ चुके हैं, क्योंकि नाउन नंबर अपने आप में बड़ा चैप्टर है। तो आज नाउन नंबर का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है कंपाउंड नाउन के प्लूरल बनाने के लिए इसके प्रिंसिपल वर्ड को प्लूरल बनाते हैं। तो जो प्रिंसिपल वर्ड होता है, मुख्य शब्द होता है, उसे हम प्लूरल बनाएंगे। सेंटेंस, उस शब्द को देखिए, नाउन को, कमांडर इन चीफ। तो ऐसे में कमांडर इन चीफ्स नहीं करते हैं, क्योंकि इन चीफ जो शब्द है वो एक पद है और मेन नाउन है कमांडर, तो इसको हम बोलेंगे कमांडर्स, और कमांडर्स में से भी कौन? चीफ। ऐसे ही ये कोट है और इस कोट का नाम है coat of mail, coat of mail, क्योंकि ये जो इसमें तमगे लगे होते हैं ये इनके कारण इसको कोट ऑफ मेल कहा जाता है, तो इनके कारण मेल कहा जाता है। तो इस कोट को प्लूरल बनाएंगे तो होगा कोट्स ऑफ मेल। समझ रहे होंगे बात को। सन इन लॉ, देखिए सन इन लॉ मतलब कानूनी तौर पर पुत्र। तो नेचुरल है कि जो दो शब्द बचते हैं कंपाउंड नाउन में, ये एज एन एडजेक्टिव की तरह हो जाएंगे। तो सन का sons in law, daughters in law, step sons, ऐसे ही बॉय फ्रेंड का बॉय फ्रेंड्स, गर्लफ्रेंड का गर्लफ्रेंड्स, मैड सर्वेंट का मैड सर्वेंट्स। तो ये जो शब्द हैं ये, ये सब आपके एज एन एडजेक्टिव की तरह काम करते हैं। अब हम इसके एक्सेप्शन देख लें। अगर बात होती है मैन सर्वेंट की, तो ऐसे में दोनों शब्दों को प्लूरल बनाएंगे, मैन और सर्वेंट्स। मैन ड्राइवर को मैन ड्राइवर्स, वुमेन ड्राइवर को जो होगा वुमेन ड्राइवर्स, मैं आपको वुमेन कर लें। अब पैसर्स बाई, पैदयात्री होते हैं, पैसर बाई का तो पैसर्स बाई हो जाएगा। लुकर ऑन, लुकर ऑन मतलब जो दर्शक होते हैं, तो लुकर्स ऑन हो जाएगा। मैन इन बार का मैन इन बार हो जाएगा।
तो समझ गए होंगे। अब इन दो शब्दों को देखिए, स्पूनफुल और हैंडफुल। देखिए स्पूनफुल का मतलब होता है ये आपकी स्पून हुई, इसमें आपने कोई भी कंटेंट रखा तो एक बार लौटा एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो ये हमने इस स्पून को भर कर के इन पाँच जगह पलट दिया। तो स्पून, एक स्पून फुल, तो स्पून फुल्स जो शब्द बना है, यह स्पून को प्लूरल नहीं बनाना है, क्योंकि इसमें जो कंटेन है, कंटेंट्स इसमें जो है उसको प्लूरल गिना है। तो ये जो गिना है ये फाइव स्पून फुल्स हुआ। तो यहाँ स्पून फुल का, स्पून फुल्स का मतलब है कंटेन इन स्पून। एग्जाम्पल देखते हैं, he took a spoonful of jam and ate it, तो यहाँ पर singular है। He also, it also mean no more spoonfuls of honey from the jar. ऐसे ही हैंडफुल का मतलब हैंडफुल्स, क्योंकि वो कंटेंट को हमें प्लूरल बनाना है। लेकिन ये कह रहे हैं, अभी ऊपर पढ़ा था कि हमने मैन का जो प्लूरल बनता है वो एम ई एन बनता है। तो आप देखेंगे कि इस ब्राह्मण में और मुसलमान में एम ए एन लगा है। तो यहाँ कहने का अर्थ है आप एम ई एन नहीं करें धोखे में, जैसे जिस प्रकार ये हो रहा है, जिस प्रकार इस शब्द को एम ई एन कर दिया गया है वो ना करें, क्योंकि ब्राह्मण एक शब्द है और मुसलमान एक शब्द है। तो हम क्या करेंगे प्लूरल बनाने के लिए, ब्राह्मण्स और मुसलमान्स। गॉट इट। अगले बात करते हैं, ये कुछ इंग्लिश से अलग भाषा के शब्द हैं, तो इनके प्लूरल कैसे बनते हैं इनको याद करना पड़ेगा। देखिए किसी भी नाउन का singular से प्लूरल कैसे बनता है, ये सारी बातें लगभग लगभग याद ही करनी पड़ती हैं और यूज करना पड़ता है तो ऑटोमेटिकली याद भी हो जाते हैं। ये कुछ लैटिन शब्द हैं। इरेटम, इरेटम singular है और एरेटा ये प्लूरल है, जिसका अर्थ होता है शुद्धि पत्र, तो ये शुद्धि पत्र हो गया। फार्मूला ये singular शब्द है, जिसको मतलब फार्मूला जानते हो, सूत्र होता है। दोनों तरह से इसका प्लूरल बनता है, फार्मूले या फार्मूलाज। इंडेक्स शब्द होता है सूची, तो इन डिसीज बनेगा सूचियां। मेमोरेंडम मानने होता है ज्ञापन, जब हम देने जाते हैं किसी जब हम किसी अधिकारी को ज्ञापन देने जाते हैं उसका अर्थ होता है स्मरण लेख होता है या मेमोरेंडम होता है, ठीक। और मेमोरेंडम का बहुवचन हुआ मेमोरेंडा। ऐसी रेडियस, तो रेडियाई हुआ, त्रिज्या बोलते हैं किसी वृत्त की जो सेंटर से यहाँ जाती है तो इसको बोलते हैं रेडियस। एक्सिस, एक्सिस जानते हो ये पहिया होता है और इस पहिया में बीच में जो रॉड लगी होती है ये, यहाँ पर इसको धुरी बोलते हैं एक्सिस, और इसका प्लूरल हुआ एक्सेस। पैरेंथेसिस, पैरेंथेसिस होता है जैसे आपने देखा ये कोष्टक लगाते हैं, कभी ये वाली कोष्टक होती है, कभी ये होती है, तो इनको बोलते हैं पैरेंथेसिस और इसका प्लूरल हुआ पैरेंथेसिस। तो देखिए जहाँ I S लगा होता है वहाँ ई एस लग जाता है। ऐसे ही क्राइसिस, क्राइसिस का मतलब संकट काल होता है, तो ऐसे ही क्राइसिस। हाइपोथीसिस, हाइपोथीसिस का मतलब होता है परिकल्पना, अनुमान लगाना होता है, तो ऐसे ही हाइपोथेसिस हो गया। बेसिस जानते हो आधार होता है, ऐसे ही बेसिस। फिनोनिमा, तो फिनोमिना होता है जिसे बोलते हैं फिनोमिना। तो फिनोमिना जो शब्द होता है इसका अर्थ होता है कोई भी घटना। तो प्राकृतिक घटनाओं को हम फिनोमिना, फिनोनिमा बोलते हैं। तो इसका जो सिंगुलर शब्द होता है फिनोमिनन होता है और प्लूरल शब्द हुआ फिनोमिना। ऐसे ही एनालिसिस, एनालिसिस हो गया विश्लेषण। तो आप देख रहे होंगे कुछ शब्दों में एस I S को एस ई एस कर दे रहे हैं तो इसका प्लूरल बन जा रहा है। क्राइटेरियन, क्राइटेरियन जानते हो सिंगुलर है मापदंड और क्राइटेरिया मापदंडों पर। अब कुछ हमको याद करने हैं और नाउन, ये कह रहे हैं कि कुछ नाउन आपके प्लूरल फॉर्म दो होती हैं और दोनों प्लूरल फॉर्म का अलग अर्थ होता है। सिंगुलर का एक अर्थ होता है और प्लूरल फॉर्म का दो अर्थ होते हैं। देखिए ब्रदर शब्द आप जानते हैं भाई होता है, भाई, और जो इसका बहुवचन होता है वो ब्रदर्स होता है। लेकिन हम किसी अपने पड़ोसी को भी और अपने सोसाइटी के किसी अन्य व्यक्ति को भी जब वो अकेला है तो उसको भी हम अपना ब्रदर बोल देते हैं, कहते हैं ब्रदर, उसको बोल देते हैं। लेकिन जब प्लूरल शब्द आता है तो ब्रदर्स तो हुआ एक ही माता पिता की संतानों को हम ब्रदर्स बोलेंगे बहुवचन के रूप में, और जो ब्रीदरन होता है, brethren member of the society of a community, जिससे हमने कोई कम्युनिटी बनाई तो हमने कहा कि हम सब एक ही जाति के हैं, हम सभी भाई बहन हैं, तो वहाँ जो हम सभी भाई भाई हैं, तो ऐसे शब्दों में भाई भाई के लिए जो कि सगे नहीं हैं तो उनको ब्रीदरन शब्द आएगा कि member of the same society. Example देखिए, I have two brothers and one sister, तो एक ही परिवार के हो गए, सगे भाई बहन हो गए। We must support our weaker brethren, हमें अपने गरीब भाइयों की मदद करनी चाहिए, सपोर्ट करनी चाहिए। तो इसका मतलब है जो हमारी जाति के हैं, हमारी सोसाइटी के हैं, हमारे समाज के हैं, तो ऐसे भाइयों की, तो ऐसे भाइयों के लिए ब्रिदरन शब्द आएगा, ये वाला शब्द यूज होगा। अब ये सब बहुत कंफ्यूज करता है क्लॉथ। देखिए क्लॉथ का मतलब होता है आपका कपड़े का ये टुकड़ा, तो इस टुकड़े को चाहे पूरा थान हो उसको हम बोलेंगे क्लॉथ्स। और ऐसे ही बहुत सारे टुकड़े हो गए तो हम बोलेंगे ऐसे को क्लॉथ्स, यानी कि इस बिना सिले कपड़े में ऐस लग जाएगा, ठीक। लेकिन जब प्लूरल की बात आ रही है, प्लूरल की बात आती है तो क्या है, अगर ई एस लगा है क्लॉथ्स ये वाला शब्द, तो इसका मतलब है गारमेंट्स, वो कपड़े जो हम रेडीमेड पहनते हैं, कपड़े पहने हुए कपड़े, हमारे पहनने वाले कपड़े। और सिलने से पहले जो कपड़ा है वो क्लॉथ, बहुवचन दोनों का आता है, तो सिलने से पहले जो कपड़ा है उसका बहुवचन क्लॉथ से रहेगा, यानी kinds of piece of cloth. और सिलने के बाद जो कपड़ा है उसको हम क्लॉथ से बोलेंगे, उसका singular नहीं होता। <clears throat> ऐसे ही एग्जाम्पल देख लेते हैं। Clothes could not make the man, कपड़े जो है आदमी का निर्माण नहीं करते, यानी कि आदमी की पहचान कपड़ों से नहीं होती है। अब यहाँ पर है native clothes and pottery are manufactured, here शब्द लगा लीजिए, here native clothes and pottery are manufactured. तो नेटिव क्लॉथ का मतलब हमारे देश में तैयार कपड़े, नहीं कपड़े का थान। अब बात करते हैं डाइस। डाई जानते हो, एक डाइस होता है ये, ये वाला देखा होगा आपने लूडो की गोटी में, ये वाली। तो लेकिन अब singular की शब्द आएगी तो singular का मतलब होता है इस जो होती है स्टैंप स्टैंप जिसे मोहर बोलते हैं, स्टैंप फॉर कॉइनिंग, और इसका बहुवचन हो गया स्टैम्प्स फॉर कॉइनिंग, यानी कि मोहरे मोहरे हो गई। लेकिन अगर इसका प्लूरल डाइस कहेंगे, डाइस, तो ये जो शब्द है ये आपका डाइस है। ये शब्द क्या है? इस शब्द को डाइस बोलेंगे, इस चित्र को, जो लूडो की गोटी होती है। और बाकी जो मोहर होती है उसको डाई बोलेंगे या प्लूरल डाइस बोलेंगे। आप जानते हो इंडेक्स, इंडेक्स किताबों के शुरू में जो इंडेक्स होता है जिसे बोलते हैं विषय सूची, तो ये जो विषय सूची होती है वो singular में प्रयोग हो रही है, ठीक। Singular singular में तो केवल विषय सूची रहेगी, लेकिन अगर इसका शब्द प्लूरल बनता है तो इसके विषय सूचियाँ बन जाएगी। क्या बन जाएगी? विषय सूचियाँ, इंडेक्सेस। और इंडिसेस बोलेंगे तो इसका मतलब बोलेगा साइंस यूज इन अलजेब्रा, जो आपके बीजगणित में चिन्ह प्रयोग किए जाते हैं A B C D X Y Z और अल्फा बीटा गामा बहुत सारे, तो उनको हम बोलेंगे sign use in algebra indices. अब देखिए पैनी एक मुद्रा है, ठीक। तो पैनी की बात करेंगे तो पैनी का अर्थ है एक सिक्का। अब प्लूरल में दो शब्द हुए, तो प्लूरल में इसका पैनीज होगा तो बाई हटाकर आई ई एस लग जाएगा, तो बन जाएगा आपका पेनीज नंबर ऑफ काइंस, नहीं बहुत सारे सिक्के। लेकिन अगर हम पेंस कहें तो पेंस पैनी का बहुवचन होता है, इसका मतलब है एक कुछ मात्रा, नहीं कुछ वैल्यू, कुछ धन, तो अमाउंट इन वैल्यू। अगले कह रहे हैं कुछ नाउन जो हैं singular में दो तो दो अर्थ रखते हैं, लेकिन प्लूरल में एक ही शब्द होता है। जैसे हमारे घर में जो लाइट जलती है, लाइट जलती है, उसको थोड़ा छोटा कर ले रहे हैं तब क्लियर हो जाएगा। हाँ, अब सही आ गया। हमारे घर में जो लाइट जलती है तो उसे कहते हैं कि लाइट आ गई। तो जो प्रकाश की बात करते हैं, रेडियंस, लाइट का मतलब रेडियंस, जो बिजली का उजाला कह सकते हैं, जो उजाला होता है उसको हम भी लाइट बोलते हैं। और लाइट का मतलब हमारा जो बल्ब होता है, लैंप होती है, उसको भी हम लाइट बोलते हैं। एक बात हो गई। तो singular में तो इसके दो अर्थ हो गए, लेकिन हम कहें लाइट्स तो आप बहुत अच्छी तरह जानते हो कि प्रकाश का बहुवचन कभी नहीं बनता। हम कहें कि प्रकाश और प्रकाशों, ऐसा थोड़ी ना होता है, क्योंकि वो आपका एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन तो नहीं कहेंगे, लेकिन अलग प्रकार का नाउन है। लेकिन अगर हम लैंप की गिनती करना चाहें तो ये गिन सकते हैं, एक लैंप, दो लैंप, तीन लैंप। तो जहाँ लाइट्स की बात आती है वहाँ बहुत सारे बल्ब हो गए, बहुत सारे लैंप हो गए, ये बात। ऐसे ही पीपल, तो आपने पीपल पढ़ा होगा। पीपल का अर्थ आपका दो होते हैं, एक नेशन भी होता है और एक लोग भी होता है, महिला पुरुष बूढ़े बच्चे सब जो है लोग भी होता है। लेकिन पीपल्स की बात करें तो उसका प्लूरल का मतलब सिर्फ और सिर्फ राष्ट्र होता है, नेशंस होता है। जिसे हम कहें there are many peoples in Asia, Asia में बहुत सारे देश हैं। अब पाउडर, पाउडर की बात करें तो देखिए पाउडर का मतलब चूर्ण होता है, चूर्ण यानी कि कोई पिसा हुआ चीज। तो अगर singular इसका रहेगा तो डस्ट रहेगा, लेकिन और ना singular में दो रहेंगे, डस्ट और दूसरा are dose of medicine in a fine grains like dust, यानी जो दवाई आती है जिसको पाउडर बोलते हैं तो उसमें दोनों अर्थ रहेंगे। लेकिन जब डस्ट, जब हम बात करेंगे पाउडर्स की, तो आप जानते हैं कि जो आपका धूल है, जो आपका सैंड है, जो आपके बहुत सारे नाउन हैं जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, जो अनकाउंटेबल नाउन है, तो डस्ट तो जानते हैं आप अनकाउंटेबल नाउन होता है, तो उसको हम डस्ट के पाउडर्स उसके लिए प्रयोग नहीं करते। और पाउडर्स का मतलब होता है डोजेस ऑफ मेडिसिन। कुछ समझ रहे होंगे। अब हम बात करते हैं प्रैक्टिस की। तो प्रैक्टिस का मतलब होता है जो हमारे यहाँ परंपराएँ चली आती हैं, और दूसरा प्रैक्टिस का मतलब होता है हमारी जो अभ्यास, कि हमने कितनी प्रैक्टिस किसी काम की कर ली। तो यहाँ पहला सब singular में रहेगा हैबिट, जो हमारी परंपराएँ हैं, हमारी जो आदतें हैं, उस आदत को कहेंगे, और दूसरे एक अभ्यास होता है। लेकिन अब हमारी अभ्यासों को, अब अभ्यास को तो हम अभ्यास से नहीं कहेंगे भाई, इसको तो हम प्लूरल नहीं बोलेंगे, अच्छी तरह समझ रहे होंगे। तो जहाँ प्रैक्टिसेस का मतलब आएगा तो वहाँ का मतलब हमारे रीति रिवाज और प्रथाएँ हो गई। अब इसमें कह रहे हैं कुछ नाउन उनका singular और प्लूरल दोनों अलग अलग होते हैं। अगर singular में है तो अलग अर्थ निकल रहा है और उसको प्लूरल में है तो अलग अर्थ है। अब देखिए ये शब्द है एडवाइस, एडवाइस तो इसका मतलब सलाह होता है। क्या होता है?
सलाह। दोबारा लिख दे रहा हूं, गलत लिख गया। क्या होता है? सलाह, किसी को सुझाव। और लेकिन अगर इसको प्लूरल लिखेंगे तो एडवाइसेस, तो एडवाइसेस का मतलब सूचनाएं हो गया, इंफॉर्मेशन, सूचना। Singular में होता है एयर, तो एयर जानते हो आपकी एटमॉस्फेयर में जो हवा है वो, और एयर्स जो शब्द आता है तो यहां पर एयर्स का मतलब हो गया आपकी अकड़, यानी कि अफेक्टेड मैनर्स, इसको क्या बोलेंगे? अकड़। वो हमेशा एयर्स में रहता है, घमंड में रहता है। अब आ गया शब्द गुड, तो गुड माने जानते हो अच्छा होता है, किसी की भलाई का काम करना होता है, वेलबींग होता है, गुड का मतलब अच्छा ही होता है। लेकिन जब गुड्स देखा होगा तो उसका मतलब सामान हो गया, यानी कि मर्चेंडाइज, व्यापारिक सामान हो गया गुड्स। अब बात करते हैं कंपास, तो कंपास का मतलब हो गया ये आपकी सीमा, किसी भी क्षेत्र की सीमा जो होती है उसको हम कंपास बोलेंगे, ये सीमा क्षेत्र, ये सीमा है। लेकिन अगर कंपासेस की बात करेंगे तो ये आपका कंपास हो गया जो यूज होता है आपका, ये इसमें नोक लगी होती है और इसमें पेंसिल लगी होती है, ये वाला ये कंपास होता है जिससे गोला खींचते हैं, चित्र बनाते हैं। इंस्ट्रूमेंट है गणित वाला, क्योंकि इसमें दो फलक होते हैं, तो दो फलक वाले यंत्रों को हम प्लूरल में प्रयोग करते हैं, जैसे सिजर्स हो गया, कंपास हो गया, प्लायर्स हो गया, ठीक। तो कंपासेस का मतलब an instrument for drawing circles. Singular का मतलब रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट का मतलब जानते हो सम्मान, किसी को सम्मान। और रिस्पेक्ट्स का मतलब होता है कंप्लीमेंट। कंप्लीमेंट माने किसी को बधाई देना, किसी की तारीफ करना या किसी का अभिनंदन करना, तो कहते हैं बहुत अच्छा कंप्लीमेंट किया। अब singular में है फिजिक, तो फिजिक का मतलब होता है आपके शरीर की जो दवाई होती है, शरीर के लिए जो दवाई लगती है उसको फिजिक बोलते हैं। लेकिन फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स आपका एक सब्जेक्ट हो गया, विषय हो गया, और इसको बोलेंगे नेचुरल साइंस। लेकिन ये यूज तो singular में ही होगा, लेकिन फिजिक्स से लग गया है तो उसका अर्थ बदल गया है। आयरन, आयरन एक प्रकार की मेटल होती है जिसको लोहा बोलते हैं, लोहा बोलते हैं। और आयरन का मतलब आपकी जो जंजीरें होती हैं उनको बोलते हैं, यानी कि आयरन को हम बोलेंगे आपकी, हाँ जंजीरी बोलते हैं।
और यह है singular में फोर्स, तो फोर्स जानते हो बल, क्या होता है? बल या शक्ति, स्ट्रेंथ हो गई। और फोर्सेस, तो फोर्सेस का मतलब ट्रूप्स, यानी कि आपकी फौज हो गई। तो आज के लिए इतना ही। अब हम नाउन के केस के बारे में पढ़ेंगे। अगले पढ़ेंगे क्या? नाउन के केस, और इसको हम नाउन के कार्य भी कह सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.